इधर प्योके ने भारत को कहा मा और मोदी सरकार ने त्यार कर दी लिस्ट बजने वाला है सेना का रेड अलार्म पाकिस्तान छोड़कर भागे अमीराद मी 10 लाक लोग अचानक से हुए गायब भारत की त्यारी देख दुनिया डरी इधर पाकिस्तान भोग से मर रहा है और उधर जब पिछले कुछ दिनों से प्योके की कोई खबर आपको नहीं मिली होगी तो आप भी हैरान रहे गए होंगे कि आखिर अचानक से सनाटा कैसे पसर गया लेकिन इसी सनाटे के बीच से प्योके के अंदर से भारत माता के लिए ऐसी चीक सुनाई दे रही है जिसे सुनकर आप भी कहेंगे अब वक्त आ गया है गर्म लोहे पर चोट करने का इधर प्योके ने भारत को मा कहे कर पुकार लगाई और पियम मोदी ने खुफिया लिस्ट तयार कर ली भारत की सेना तो पहले से ही तयार है दावा किया जा रहा है कि कभी भी सेना का रिड अलर्ट अब जारी हो सकता है एक खुफिया रिपोर्ट में दावा किया गया है कि पाकिस्तान छोड़ कर वहां के अमीर लोग भागने लगे पाकिस्तान में इस वक्त ज्यादा तर लोग ऐसे बचे हैं जो गरीब है जिनके पास पैसा नहीं है और कहीं जा नहीं सकते हैं बताया जा रहा कि 10 लाख लोग पाकिस्तान से अचानक से गाइब हुएं लिकिन इसके पीछे की कहानी और सच क्या है चलिए आपको बताते हैं पियोके के अंदर से इस वक्त वहां के लोग भारत को मदर इंडिया और मा कहकर चिला रहें ये हैं पियोके के सबसे बड़े एक्टिविस्ट अमजद अयूब मिर्जा जिनोंने एक वीडियो जारी करके भारत को मा और मदर इंडिया कहकर आवाज लगाई है ये वही अमजद अयूब हैं जो पियोके में हो रहे हैं पाकिस्तान के अत्याचार को दुनिया के सामने रख रहे हैं और पियोके को भारत का हिस्सा मानते हैं अमजद अयूब ने एक वीडियो जारी करके बताया है कि पाकिस्तान की सरकार P.O.K. में गैर कानूनी जणगरणा करा रही है P.O.K. एक विवालित जगह है जहां पर जणगरणा नहीं हो सकती है पाकिस्तान की इस कदम की वज़े से पियोके के लोग अब चिला चिला कर कह रहे हैं कि हम पाकिस्तानी नहीं है, हमको जल्द से जल्द भारत माता के साथ मिलना है अब इसी बीच मोदी के हनुमार अजीर डोबाल ने खुफिय अजिंसियों के साथ मिलकर प्योके में बैठे आतंकियों के एक लिस्ट त्यार की है भारती सेना के खुफिया सूतरों के मताबिक सेना फिर से सर्कल स्टाइक करने की त्यारी कर रही है और कभी भी सेना का रेड अलार्म बच सकता है बात सिर्फ इतनी सी नहीं है इसे हपते अमेरिका ने भी दावा किया है कि भारत पाकिस्तान के खिलाब कोई बड़ा एक्शन लेनी की त्यारी कर रहा है लेकिन इस सब के बीच पाकिस्तान से अमेर लोग क्यों भाग रहे हैं और अचानक से 10,000 लोग कहां गायब हो गए हैं अब चलिए इसके बारे में भी आपको बताते हैं जिस तरह के हाला थे पाकिस्तान के लोग अब ये कह रहे हैं कि पाकिस्तान जिन्दाबाद का नारा लगाने का वक्त अब नहीं बचा बलकि पाकिस्तान से जिन्दा भागने का वक्त है। इसका खुलासा बड़ी कार कंपनी हॉंडा कार्स की एक रिपोर्ट से हुआ है। पाकिस्तानी मीडिया के मुताबिक इसकार कंपनी ने पाकिस्तानी स्टॉक एक्सचेंज को एक नोट लिखा है और कहा है कि हम गाडियों का प्रोडक्शन बंद करने जा रहे हैं क्योंकि यहाँ पर अमीर आदमी नहीं बचे हैं। जानकर आप भी हैरान रह जाएंगे कि भारत में जो कार इस वक्त 20 लाक में मिल रही है। महंगाई की वज़े से उसकी कीमत पाकिस्तान में 40 लाक हो गई है। भारत में जो एस यूबी गाडियां 30 लाक में मिल रही हैं वो ही गाडियां खरीदने के लिए पाकिस्तान में 1 करूर उपए से ज़्यादा पैसा होना चाहिए। कुछ आकणों की बात करें तो पिछले एक साल में पाकिस्तान के अंदर से 10 लाक लोग देश छोड़ कर जा चुकें।